Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड, आज हम साउथ का फेमस chakli की recipe लेके आए हैं, जो बहुत ही आसान तरीके से बनता है और बहुत crispy क्रंची। तो चलिए इसे बना लेते हैं। इसे बनाने के लिए हमने डेढ़ कप मैदा लिया है। मैदे को एक मलमल के कपड़े में बांध करके इसे हमें भाप में 10 से 15 मिनट पकाना है। तो डेढ़ कप हमने मैदा ले लिया है और अब इसे इस तरह से अच्छे से रैप कर देंगे और एक टिफ़िन में रख के कुकर में पानी डालेंगे और इसे भाप में पंद्रह मिनट पकाएंगे। तो ये देखिए, हमने इसे टिफ़िन में रख लिया है और अब एक कुकर लेंगे, उसमें हम एक गिलास, डेढ़ गिलास पानी डालेंगे, एक एक और हाफ, डेढ़ गिलास पानी डाल के एक नीचे हमने कटोरी रख दिया, उसके ऊपर इसे रख करके भाप में पका लेंगे। आपके पास अगर रिंग हो तो आप रिंग भी रख सकते हैं इस तरह से। अब हम एक विसिल आने के बाद इसे हम पंद्रह मिनट तक स्लो फ्लेम पे पकाएंगे ताकि अच्छे से मैदा पक जाए। तो अब ये देखिए पक गया है, गैस हम बंद कर दिए हैं और इसे हम उतार करके ठंडा करेंगे। फिर कुकर को खोल के देखेंगे कि कैसे पका है। देखिए ठंडा हो गया कुकर और अब इसे हम निकाल करके छन्नी से छानेंगे। अभी ये गर्म होगा, थोड़ा सा ठंडा हो जाए, फिर इसे हम एक बोल में छान लेंगे। तो ये देखिए ये चिपक गया है, भाप से थोड़ा सा नमी रहता है जिसकी वजह से ये कपड़े में चिपक गया। इसे हम फोड़ करके, अभी गांठ बन गया है, इसे फोड़ करके छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे और इसे छन्नी से छान लेंगे। इस तरह से हम रब करके छानेंगे तो टुकड़े सारे फूट जाएंगे और आसानी से छन जाएंगे। तो ये देखिए सारे छन गए हैं। और अब इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून काली मिर्च कुटी हुई और इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून तिल सफ़ेद वाला और अब इसमें डाल दिए एक स्पून जीरा और एक स्पून हमने डाल दिया इसमें अजवाइन रब करके ताकि इसका फ्लेवर इसमें अच्छे से आ जाए। और हाफ स्पून हमने नमक डाल दिया। नमक आप अपने टेस्ट टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अब इसे हम मिक्स कर लेंगे। इसमें कोई ऑयल नहीं डालना है, कोई मोइन के लिए ज़रूरत नहीं है। बस आप इसे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के गूँथें, ना बहुत सॉफ्ट ना बहुत हार्ड, मीडियम डो बनेगा। इसे हमने गूँथ लिया है, कितना अच्छा गूँथा है। और अब इसे हम chakli मेकर से बनाएंगे। तो इसमें एक कप में देखिए आधा कप से थोड़ा ज़्यादा पानी लगा है, बाकी का पानी बच गया। तो ये देखिए हमने ले लिया है जिससे हमको chakli बनाना है। ये हमने स्टार वाला प्लेट लिया है, ब्लेड, और इसको अब हम ऑयल लगा करके उसमें लगा देंगे। अंदर भी ऑयल लगा देंगे ताकि नीचे चिपके नहीं। और अब इसे स्टार वाला लगा करके ब्लेड अब हम इसमें सारा स्टफ़ कर देंगे जो बैटर हमने गूँथ के तैयार किया है। अच्छे से दबा के भरना है ताकि उसमें एयर ना रहे और अच्छे से chakli बन के तैयार हो। इस तरह से हमने सारा भर लिया है और अब इसे हम बंद कर देंगे।
अच्छे से बंद करके फिर हम ऑयल चढ़ा दिए। ऑयल गर्म हो रहा है। जब तक ऑयल गर्म होता है जब तक हम chakli बना लेते हैं। हम प्लेन प्लेट लेंगे जिसमें आसानी से chakli बन जाए। आप चाहें तो कोई पेपर शीट भी बिछा सकते हैं या कोई क्लॉथ पे बना सकते हैं। हमने प्लेट में बनाया है क्योंकि हमें थोड़ा ही बनाना था, इसलिए हमने प्लेट में बना लिया। इसके एजेस को अच्छे से चिपका दें ताकि तलने में खुले ना। इस तरह से देखिए हमने अच्छे से चिपका दिया है और इस तरह से हम सारे chakli बना के रख लेंगे, फिर हम फ्राई करेंगे। इस तरह से बहुत आसान तरीके से बनता है। ये देखिए छोटा बड़ा जो साइज़ आपको पसंद हो उस तरह से आप इसे बना सकते हैं। देखने में जितना सुंदर है, खाने में भी उतना ही टेस्टी ये लगता है। ये देखिए chakli हमारी बन गई है और अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। ऑयल हमारा मीडियम टू हाई होना चाहिए गरम, ताकि chakli अच्छे से फ्राई हो जाए। ये देखिए एक बार में जितना आएगा उतना ही हमको डालना है। तो एक बार में दो या तीन बस इतना ही हम डालेंगे ताकि आसानी से पलट सकें और अच्छे से पक सके। तो ये बहुत सॉफ्ट बनता है, इसलिए बहुत ही इसको अच्छे से पलटना है। और एक साइड जब अच्छे से हो जाएगा तभी हमको इसको पलटना है, नहीं तो ये टूट जाएगा। तो एक साइड देखिए पक गया है, अब हम इसे पलट देंगे। उसके बाद हम दूसरे साइड फ्राई करेंगे। इस तरह से देखिए दोनों साइड में हमको इसे पलट देना है। बहुत संभाल के पलटना है क्योंकि बहुत सॉफ्ट होता है, ये टूटने का डर रहता है। इस तरह से हमने बना लिया और ये देखिए पक के तैयार हो गया और इसे अब हम निकाल लेते हैं। इस तरह से सारी chakli को हम फ्राई कर लेंगे। तो अब दूसरा बैच हम फ्राई कर लेते हैं। इसी तरह से सारी chakli बना के फ्राई करके और फिर आप इसे एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। बीस से पच्चीस दिन तो आसानी से चल जाएगा। इसे आप इवनिंग स्नैक्स और बच्चों को टिफ़िन में, सफ़र में जा रहे हैं तो ले जा सकते हैं। ये बहुत टेस्टी बनता है, बहुत ही क्रंची बनता है। इस तरह से बना के आप रख लेंगे तो बच्चों को आसानी से आप टिफ़िन में भी दे सकते हैं, घर आए मेहमान का स्वागत कर सकते हैं। Holi दिवाली पर आप इसे बना के रख सकते हैं तो ये बहुत ही टेस्टी बनता है। इसे इस तरह से आप बना के रख सकते हैं। तो इस तरह से देखिए हमारा बन के तैयार हो गया है और हम सारा फ्राई कर लिए हैं। अब हम आपको दिखाते हैं इसे तोड़ करके कितना सॉफ्ट ये बना हुआ है। तो इस तरह से आप बनाएं और कमेंट बॉक्स में अपना अनुभव ज़रूर शेयर करें कि ये chakli आपका कैसा बना। ये देखिए हम एक तोड़ के आपको दिखाते हैं। ये बहुत सॉफ्ट होता है, देखिए कितना इजीली टूट रहा है और खाएंगे तो एकदम मुंह में घुल जाएगा, इतना टेस्टी और इतना सॉफ्ट बनता है। तो ये बहुत आसान तरीके से बनता है फ्रेंड्स, ना इसमें कोई मोयन डलता है ना इसमें कोई मेहनत है। बहुत आसान तरीके से आप इसे बना सकते हैं। recipe ज़रा भी यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और हमारे वीडियोस को अधिक से अधिक मात्रा में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फ्रेंड्स।